और इधर माहा गठबंदर में भी सीट शेरिंग को लेकर चल रहे एक हीचतान जारी है हाला कि सूत्र बता रहे हैं कि आरजरी और कॉंगर्स के बीच आज दिल्ली में एक एहम बैठा हो सकती है जिसमें सीटो का फॉर्मुला फाइनल हो सकता है लोकसभा चनाओ का एलान हो गया साथ चरन में चनाओ की खोशना हो गई लेकिन बिहार की सीटो को लेकर महा गठबंदन में खीचतान अभी चारी है हालकि इसी बीच सूत्रो की माने तो आरजेटी और कॉंगर्स के बीच सोमवार को दिल्ली में एक एहम बैठक हो सकती है इस बैठक में बिहार प्रदेश कॉंगर्स अध्यक्ष अकलेश और सिंग भी शामिल होंगे जहाँ सीटो का पेच सुलजाने की कोशुश की जाएगी अब तक महागडबंदन में शामिल दलों के बीच सीटो के बटवारे पर सहमती नहीं बन पाई है आरजेटी कॉंगर्स को साथ से आठ सीट से ज्यादा नहीं देना चाहती है जबकि कॉंगर्स की डिमांड 11 सीट की है दूसरी ओर वामपंथी दल 6-7 सीट पर चुनाव लड़ना चाहते हैं लेकिन आरजेटी उन्हें 3 सीट देना चाहती है क्योंकि आरजेटी बिहार में 30 सीट से कम पर लड़ने को तयार नहीं है यही वज़ा है कि सीट श्यरिंग का मामला सुलज नहीं पाया है सीटों की संख्या के साथ साथ कुछ सीटों पर भी मामला फज़ा हुआ है बताया जा रहा है कि कॉंग्रस ने बेगु सराय और कटिहार सीट पर दावा ठोक रखा है बेगु सराय से कॉंग्रस कनहिया को प्रत्याशी बनाना चाहती है जबकि कटिहार सीट से तारिक अनवर को कॉंग्रस उमिदवार बनाना चाहती है दूसरी और बेगुसराई सीट पर लेफ्ट की भी दावेदारी है तो कटिहार सीट पर आरजेडी की भी दावेदारी है आरजेडी अश्फाक करीम को कटिहार से उमिदवार बनाना चाहता है मतलब कि इंडी अलाइंस के अंदर सीट को लेकर कई तरह के पेज फसे हुए हैं हाला कि गडबंदन में शामिल सभी दलों का ये दावा है कि जल्द ही बात बन जाएगी और सीट शेरिंग का फॉर्मूला सेट हो जाएगा अपने किड़नी डोनेट कर पिता को नया जीवन देने वाली लालू प्रसाद की बेटी रोणी अचारय को संसदिये राजनिती के मैदान में उतारने की मांगतीयस हो गई है पुर्मंत्री और आर्जेडी नेता चितंदर राय ने लालू प्रसाद और तेस्परी आदों से मांग की है रोणी अचारय को सारण से लोगसभा चुनाओ का टिकट दे कर उन्हें प्रत्याशी बनाया जाए